कितने ताज्जुब की बात है ना, इस पूरे ब्रह्मांड में आज हम उस जगह, उस पल में ज़िंदा हैं जिस पल में हम कुछ करना चाहते हैं। Hey guys, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है मॉर्निंग का टाइम और यहाँ पर मैं कर रही हूँ अपनी एक्सरसाइज और आज है संडे का दिन, छुट्टी है आज। तो बच्चे अभी तक रेस्ट कर रहे हैं, उठे नहीं हैं, सो रहे हैं वो, और हस्बैंड भी अभी सो रहे हैं। तो मैं अपने कामों में हो गई शुरू, क्योंकि मुझे तो अपना रूटीन जारी रखना है। तो देखिए यहाँ पर योगा करने के बाद फिर मैं अपना लूँगी एप्पल साइडर विनेगर और उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट करने के बाद फिर उसके बाद मैं अपना रूटीन आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए बने रहिएगा मेरे साथ मेरे ब्लॉग में। बहुत बार ऐसा होता है जब आपको लगता है कि आप हार रहे हो, पर वास्तव में आपको तब यह नहीं पता होता कि आप उस वक्त सफलता के कितने पास हो। इस दुनिया की सबसे सुंदर चीज़ों को देखा और छुआ नहीं जा सकता, उनको केवल महसूस किया जा सकता है। अगर आप पहली बार में सफल नहीं हो रहे हैं तो आप में और महान लोगों में बहुत बड़ी समानता है, क्योंकि वो भी पहली बार में सफल नहीं हुए थे। कभी भी किसी मूर्ख व्यक्ति में कमी नहीं निकालें, क्योंकि वह ऐसा करने पर आपसे नफरत करेगा, लेकिन किसी समझदार व्यक्ति में कमी निकालने पर वह आपका शुक्रिया अदा करेगा। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैं ले रही हूँ अपना चिया सीड्स और योगा के बाद मैं चिया सीड्स लेती हूँ। और बच्चों को मैंने अभी उठा दिया है और हस्बैंड को भी उठा दिया है। तो बस अभी वो थोड़ा सा अपना डेली रूटीन कर रहे हैं, ब्रश वगैरह कर रहे हैं। उसके बाद फिर मैं बस उनको दूंगी, बच्चों को मिल्क देना है मुझे और हस्बैंड को देनी है चाय। तो यहाँ पर देखिए मैं ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रही हूँ और नहाना धोना मैंने कर लिया था अपना। और उसके बाद थोड़ी सी पूजा पाठ करने के बाद मैं किचन में आ गई थी ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। तो फिर ब्रेकफास्ट में देखिए आज मैं बनाने वाली हूँ मिक्स वेज और बच्चों का बड़ा मन था तो मैंने सोचा चलो गोभी पड़ी है, शिमला मिर्च पड़ी है, आलू पड़े हुए और सब्जियां आई हुई थी, तो फिर सबसे पहले यही होता है मिक्स वेज थोड़ी सी बना लेती हूँ। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट तरीके की जो सब्जियां होती हैं वो मैं बनाती हूँ। तो देखिए थोड़ी थोड़ी सब्जी मैंने कट कर ली है और साथ में मैं ये बना दूँगी फटाफट जल्दी जल्दी, और साथ में बना दूँगी रायता। और नहीं रायता खाना होगा तो सिंपल दही ले लेंगे, तो देखेंगे उस टाइम पर। तो यहाँ पर सब्जी मैं रेडी कर रही हूँ।
ज़िंदगी दो पहियों की साइकिल की तरह है, बैलेंस तभी तक रहेगा जब तक आप चलते रहोगे। जितना कम बोलोगे उतने ज़्यादा प्रभावशाली आपके शब्द होते जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं बना रही हूँ सब्जी और सब्जी बन के हो जाएगी तैयार। उसके बाद मैं थोड़ा सा आटा लगाऊंगी और बना लूँगी मैं पराठे, और अपने लिए मैं बनाऊँगी सादी रोटी क्योंकि मैं पराठा नहीं खाऊँगी। और बत्तीस बार में थोड़ा सा परहेज़ तो करना ही पड़ता है। मैं सब्जियां तो सभी तरह की खा रही हूँ, ऐसा नहीं है कि नहीं खा रही हूँ, लेकिन ये है कि कोशिश करती हूँ कि मैं पराठा ना लेके सादी रोटी लूँ। और कभी बाजरे की रोटी, कभी मक्के की रोटी, हर बार अलग-अलग रोटी ले लेती हूँ मैं, और अच्छी रहती है, काफ़ी बढ़िया रहती है और उससे फ़ायदा भी होता है, काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर सब्जी मेरी हो रही है तैयार। किसी की दया और एहसान के सहारे आप ज़िंदगी ज़्यादा दिन तक नहीं जी सकते, इसलिए उसकी उम्मीद किए बिना अपनी ज़िंदगी जीना जारी रखिए। हर बार बहस करना ही ऑप्शन नहीं होता। आप यह बोलकर भी बात को टाल सकते हैं कि मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं बना रही हूँ खीरे का सैलेड और मतलब अचार ही समझ लीजिए। तो यहाँ पर थोड़ा सा मेरे पास जैसे खीरे ज़्यादा आ गए थे तो मैंने सोचा चलो खीरे तो वैसे भी आजकल फ़ायदा कर रहे हैं गर्मियों में और पानी की कमी को दूर करते हैं, तो मैं बहुत ज़्यादा खाती हूँ सैलेड वगैरह और बच्चों को भी काफ़ी अच्छे से देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर खीरे मैंने कट कर लिए थे और साथ में थोड़ा मसाला अचार का डालकर मैंने बनाया था अचार खीरे का, और थोड़ा सा मेरे पास आम का अचार रखा हुआ था तो मैंने उसका मसाला भी थोड़ा इसमें ऐड कर दिया था। बहुत ही अच्छा सा अचार बन गया था ये। और जो डेली खाने के लिए जैसे थोड़े दो तीन दिन का अचार बन जाता है वो वाला अचार मैंने बनाया था और बहुत अच्छा लगता है खाने के साथ साथ, खाने का टेस्ट भी बढ़ जाता है और बच्चे भी अच्छा मतलब इस तरीके से खा लेते हैं, नहीं तो बच्चे को सैलेड खिलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ये देखिए सब्जी बनकर हो गई रेडी मेरी, और ये है मेरी प्लेट। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ दही और साथ में लूँगी सब्जी, सैलेड और साथ में चपाती। और यहाँ पर देखिए बच्चों का मन था मैंगो शेक पीने का, तो मैं बना रही थी उनके लिए मैंगो शेक। और मैंगो काफ़ी अच्छे थे और मीठे थे काफ़ी, तो मैंने चीनी बहुत ज़्यादा ऐड नहीं की और थोड़ा सा बच्चों के लिए अलग बनाया और अपने लिए अलग बनाया, क्योंकि मैं चीनी नहीं लेती हूँ और मैं लेती हूँ गुड़ का बूरा, तो थोड़ा सा अपने लिए बनाया। और गुड़ का बूरा तो मैं मुझे डालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी क्योंकि मैंगो इतना मीठा था और मुझे इतना ही इनफ था, तो मैंने ऐसे ही ले लिया और बहुत अच्छा सा मैंगो शेक बनाकर कर लिया मैंने रेडी।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये है शाम का टाइम और इस टाइम मैं अपने प्लांट्स को पानी ज़रूर देती हूँ और मैं मॉर्निंग में नहीं देती, ना ही मैं दोपहर के टाइम देती हूँ, क्योंकि बहुत जल्दी जो है सूख जाता है। और इस टाइम अगर मैं पानी देती हूँ तो नेक्स्ट डे तक इसमें पानी रहता है और अच्छे से रहते हैं प्लांट्स जो है, ग्रीन काफ़ी अच्छे से रहते हैं। और नहीं तो प्लांट्स जो है वो सूख जाते हैं और गर्मी आजकल इतनी ज़्यादा हो रही है कि डेली ही पानी देना होता है प्लांट्स को। तो यहाँ पर देखिए मैं दे रही हूँ अपने प्लांट्स को पानी और साथ ही साथ मुझे यहाँ पर करनी है सफाई। तो शाम को मैं यहाँ पर थोड़ी सी सफाई कर देती हूँ, अच्छा रहता है और थोड़ा सा गर्मी है तो ठंडा ठंडा भी हो जाता है। और प्लांट्स को पानी देने के बाद आज है संडे का दिन, तो संडे को जो भी मेरे एक्स्ट्रा काम है मैं वो निपटा लेती हूँ, क्योंकि छुट्टी का दिन होता है तो काफ़ी अच्छा सा रह जाता है मेरे लिए और मुझे टाइम भी मिल जाता है, थोड़ी सी बच्चों की हेल्प भी हो जाती है। तो मुझे प्लांट्स जो आर्टिफिशियल प्लांट्स होते हैं ना वो भी सारे वॉश करने हैं आज और काफ़ी सारा काम निपटाना है, वो मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी कि मैं क्या-क्या कर रही हूँ। लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं ये सोचना आपका काम नहीं है। अगर आप उनका काम कर रहे हैं तो फिर आपका काम कौन करेगा? आपकी खुशी के मालिक केवल आप खुद हैं। इंसान खुद की गलतियों पर तो खुद का वकील बन जाता है, लेकिन दूसरों की गलतियों पर जज बन जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो आर्टिफिशियल प्लांट्स हैं वो मैं वॉश कर रही हूँ और मैं संडे के संडे कर लेती हूँ। और जैसे चेयर्स वगैरह जो होती हैं वो भी मैं वॉश कर लेती हूँ संडे को और अच्छे रहते हैं, क्योंकि धूल मिट्टी बहुत हो रही है इस टाइम पर। और हमारा तो जो एरिया है वो विलेज एरिया है, तो यहाँ पर तो कुछ ज़्यादा ही धूल मिट्टी होती है। तो बस मुझे ये काफ़ी क्लीनिंग करनी पड़ती है और प्लांट्स वगैरह भी और जो भी आर्टिफिशियल चीज़ें हैं उन सबको मैं वॉश करती हूँ। और ये देखिए, ये भी मेरे पास रबर प्लांट है और ये भी आर्टिफिशियल है, तो इसकी जो पेटल्स हैं वो अलग हो जाती हैं। उनको मैंने सर्फ के अंदर पहले भिगो के रख दिया था और उसके बाद अब देखिए मैं ये सब वॉश करने के बाद फिर सारी पेटल्स जो है वो लगा देती हूँ। और ये बहुत ही प्यारा सा लगता है और एकदम रियल प्लांट लगता है ऐसा। देखिए फ्रेंड्स, ये है एक प्लांटर और इसके ऊपर ना मोती लगे हुए हैं और ये बहुत ही अच्छा सा प्लांटर है एक और बहुत ही प्यारा सा लगता है रखा हुआ। तो इसको भी मैं वॉश कर लेती हूँ और इसके अंदर जो है मैंने पिंक कलर के जो फ्लावर होते हैं वो लगाए हुए थे, बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि वाइट और पिंक का कॉम्बिनेशन बहुत ही प्यारा लगता है। तो देखिए ये हो गया मेरा प्लांट, जितने भी प्लांटर्स थे और जितने भी फ्लावर्स थे मैंने सब वॉश कर लिए।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो प्लांट्स थे मेरे सूख गए थे और मैं इनको सारा लगा लूँगी जितने भी हैं, क्योंकि मैंने फ़ैन ऑन कर दिया था और जल्दी सूख गए। और ये सारा ना मैं साथ के साथ ही संभालती जाती हूँ, क्योंकि अगर एक बार छूट जाए ना, फैला रह जाता है तो फिर नहीं होता। और ये देखिए मैंने रात का खाना बना लिया था और मैं ना शाम को सात बजे तक खाना अपना ले लेती हूँ और मैं बहुत लेट नहीं करती हूँ, क्योंकि खाना खाते ही तुरंत लेट जाना नहीं होता है। तो मैं थोड़ा सा खाना खाने के बाद वॉक करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने रात के टाइम ना कटहल की सब्ज़ी बनाई थी। एक्चुअली हस्बैंड कह रहे थे कि कटहल बनाने के लिए, तो दाल नहीं बनाई थी, तो मैंने लेकिन दाल, मैं कटहल की सब्ज़ी नहीं लेती हूँ रात को, क्योंकि उससे एसिडिटी हो जाती है और मुझे प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैंने ले ली यहाँ पर थोड़ी सी भिंडी की सब्ज़ी और साथ में दही ले ली थी मैंने। और ये देखिए इसके बाद मैंने बनाया जीरे का पानी, क्योंकि मैंने मॉर्निंग में नहीं लिया था आज जीरे का पानी। मॉर्निंग में मैंने ले लिया था अपना सौंफ का पानी और यहाँ पर मैंने ले लिया जीरे का पानी, क्योंकि थोड़ा सा खाना डाइजेस्ट हो जाता है, अच्छा रहता है। और हस्बैंड ने बोला कि थोड़ा सा मुझे भी देना, तो मैंने उनको भी दे दिया। और ये देखिए आ गई मैं अपना सारी साफ़ सफाई करने, क्योंकि मैं रात को ही ना सारे सोफ़े वगैरह सब क्लीन करके और जितना भी मेरा डस्टिंग वगैरह का काम है रात को करके सोती हूँ। उससे क्या होता है कि मेरे लिए मॉर्निंग इजी हो जाती है। और ये कारपेट मैं जो है संडे के संडे क्लीन करती हूँ, तो ये कारपेट क्लीन किया था और संडे को काफ़ी काम हो जाता है एक्स्ट्रा वाला, तो वो ठीक रहता है अगर टाइम से हो जाए तो। देखिए यहाँ पर मैं कारपेट क्लीन करके, सोफ़ा वगैरह सब क्लीन करके और जितने भी प्लांटर्स है सब सेट करके उसके बाद किचन में जाऊँगी। किचन अभी समेटनी बाकी है मेरी। तो ये देखिए मिठाई आई थी, तो यहाँ पर भोग लगाना है कान्हा जी को, उसके बाद सब मिठाई लेंगे। और मुझे अभी बर्तन भी क्लीन करने हैं और पूरी अपनी किचन जो है वो क्लीन करनी है। तो देखिए यहाँ पर मैं आ गई बर्तन वॉश करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का ब्लॉग, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो भी न्यू हो चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियो लाती रहूँगी। और मेरे को आप इंस्टा पर भी फॉलो करिएगा, इंस्टा आईडी है मेरी लीना डूमड़ा। और मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care.